नमस्कार दोस्तों एक बात में से आपका स्वागत करती हूं ओके क्रेजिट में और आज एक और चस्प आइडिया लेकर आई हूं आपके लिए बिजनस का लेकिन उससे पहले आप हमारे चानल को सब्सक्राइब कीचे वीजियो पसंद आए तो लाइक कीचे साथ ही साथ बैल लागत में आप profit कमा सकते हैं मैं बात कर रही हूंटरू के wholesale के business करते हैं चाहनम मुनाफ़ा कमा सकते हैं साथ आप दिंद्दूगनी राच दखली आपकी कर सकते हैं मुनाफ़ा कमा सकते हैं और स्ट्धिंध कश्चीप का खयाल करना है जैसे कि आपको अपने दिमाग से काम जिससे आप अपने बिजनेस को और जादा आगे बढ़ा सकते हैं और बिजनेस अगर आप फ्लों का करने का सोच रहे हैं तो यह टिप्स तरह ध्यान से सुनें फ्लों का बिजनेस करने के लिए कोई जिगरी की आवशकता नहीं होगी और ना ही कोई बड़ी पूजी की ऐसा नहीं है कि इस बिजनेस को केवल पड़े लिखे लोग ही कर सकते हैं या जिनके पास अधिक पैसा है वो कर सकते हैं यह कैसा बिजनेस है जिसे कम पड़े लिखे और अनपर लोग भी कर सकते हैं और जिनकी पास इतनी लागत नहीं है कोई और बिजनेस को करने की वो इस बिजनेस को कर सकते हैं इस बिजनेस को करने के दो तरीके हैं पहला होलसेल और दूसरा रीटेल इस वीडियो के माध्यम से आप जानेंगे फलों का थोक विपार कैसे कर दुकानदार या जिने फोप में फल खरीदना है वह आपके परमारेंट गराहक बन सकें क्योंकि जो चोटे दुकानदार है या फिर जिने ज़्यादा फल खरीदना होता है वो फल मंडी से ही फल लेते हैं वहीं फल मंडी के आसपास ही अपने लिए गुदाम की विवस्था कर जहां फलों का स्टॉक रखा जा सके या बचा हुआ माल एकत्रित किया जा सके शमशक्ति फल के व्यपार में बहुत जादा लोगों की आवशक्ता नहीं पड़ती है ये काम आप दो लोगों में भी कर सकते हैं दो लोग मिलकर कांटे पर फल का नातुन फल को पाक करके ग्र वार किया जा रहा है उसकी आपूर्ती परयाप्त मात्रा में अच्छी गुनवत्ता के साथ उपलग्ध हो ऐसे में ये आवशक्त है कि व्यपार करने वाले व्यपारी के पास अच्छी गुनवत्ता वाले फल होने चाहिए आम तोर पर बड़े किसानों के द्वारा फल मंड कि ये हुए भी फल अपने व्यपार में शामिल कर सकते हैं हर शहर में फलों के थोग व्यपारी होते हैं सबजी मंडी की तरह फलों की मंडी भी होती है थोग बाजार से खरीदे गए माल को रीटेल में किस भाव में बेचना है वहां यहां के थोग व्यपारी ही बता देते ह इसके बाब जो शेहर के अलग-लग इलाकों में फ़लों के अलग-लग रेट होते हैं, फ़लों के रेट उसकी क्वालिटी, पैकेंग, रख रखाव, शोरूम में रखा माल, खुले में, फ़लों की बिक्री, शेहर का सस्ताव और महंगा इलाका आधी पर डिपेंड करता है, थोग वैपार करने में निवेश, फ़लों का थोग वैपार करने में सबसे पहले जो खर्च आता है, वो है गोदाम का, फलमंडी या सबजी मंडी के आसपास ऐसी जगा ढूना, जहां से आपको बिजनस करने में आसानी हो, तो ऐसी जगा के लिए आपको किराया भी अच्छ पर करती है, इसके अलावा फलों को तॉल में के लिए हाथ वाले तराजू या इलेक्ट्रोनिक तराजू की अविशकता होती है, कुल मिलाकर आप दो लाख रुपए तक में इस बिजनस को बहुत अच्छे से शुरू कर सकते हैं, बिना किसी कटौती के, फलों का किया जाए, अन्य था थोड़ी सी लापरवाही के कारण बड़ा नुकसान हो सकता है, साथ ही इस पर भी ध्यान देने की जरूदत है कि फल जादा बासी ना हो, दिखने में ताजा और साफ दिखें, जिससे ग्राहक संतुष्ठ होकर आसानी से खरीच सके, सरकारी सहाइता अन्य वेपार की तरह, इस वेपार के लिए और लगू उद्योग को भढ़ावा देने हैं तो भारत सरकार और प्रदेश सरकार के द्वारा सबसीडी और लोन की साहयता दी जाती है, लोन प्राप्ट करने के लिए वेपार का रेजिस्ट्रेशन कराने की उपरांत आधार का अन्य जरूरी बस्तावेज लगा कर पोटल पर ओनलाइन लोन के लिए आवेदन कर सकते हैं, तो देखा आपने कि आप फ़लों का बिजनस कितनी कम लागत में शुरू कर सकते हैं और इससे अच्छा खासा मुनाफ़ा कमा सकते हैं, ऐसे और भी वीजियो से आपके सामने ला